मित्रों को जय जय सिया राम। भगवान गणेश जी की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो आइए गणेश जी के तीन शक्तिशाली मंत्र को आपको सुनाते हैं। इन मंत्रों का जाप नियमित रूप से करने से घर में सुख समृद्धि आती है और गणेश जी सारे दुखों को दूर कर देते हैं। भगवान गणेश सभी देवताओं में प्रथम पूज्य हैं, इसलिए किसी भी प्रकार की पूजा शुरू करने के समय सबसे पहले श्री गणेश जी की पूजा की जाती है। हिंदू धर्म में इनका पूजन करना बहुत लाभदायक माना जाता है। चाहे जीवन में कोई भी संकट हो, दुख दर्द हो, तो गणेश जी की पूजा बड़ी लाभदायक होती है। तो आइए आज आपको गणपति के कुछ ऐसे ही मंत्रों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनका जाप आपके लिए लाभकारी साबित हो सकता है। गणेश जी की आराधना बहुत जल्दी फल देती है। इनकी सात्विक साधनाएं अति शीघ्र शुभ फल देती है। सात्विक साधनाएं से मतलब जिस पूजा में ज़्यादा अधिक विधि विधान को अपनाने की जरूरत नहीं होती। तो आइए आज कुछ मंत्र बताते हैं जिनके उच्चारण से घर में सुख समृद्धि के साथ साथ खुशहाली भी आती है। गणेश गायत्री मंत्र। ओम एकदंताय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो बुद्धि प्रचोदयात्। ज्योतिष के अनुसार लगातार इन मंत्रों का जाप अगर ग्यारह दिन तक किया जाए और प्रत्येक दिन कम से कम 108 बार यानी कि एक माला जप करने से व्यक्ति के पहले कर्मों का बुरा फल समाप्त होने लगता है और भाग्य उसके साथ हो जाता है। ओम ग्लौम गौरीपुत्र वक्रतुंड गणपति गुरु गणेश ग्लौम गणपति रिद्धिपति सिद्धिपति मेरे कर दूर क्लेश। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस मंत्र के जाप के दौरान कुछ चीजों का ध्यान रखना पड़ता है, परंतु प्रत्येक दिन सुबह में महादेव पार्वती जी और गणेश जी की पूजा करने के बाद इस मंत्र का जाप करना बहुत लाभकारी होता है। माना जाता है कि इसका 108 बार जप करने से व्यक्ति के सभी दुख समाप्त हो जाते हैं। लेकिन इस मंत्र के जाप करते समय सात्विकता रखना बहुत जरूरी होता है, जैसे क्रोध का नहीं करना, मांस मदिरा नहीं खाना, पर स्त्री आदि से दूर रहना चाहिए।
और गणेश कुबेर मंत्र, ओम नमो गणपते कुबेर एक एक दिक्रो फट स्वाहा। कहा जाता है कि अगर किसी पर अधिक भारी कर्जा हो जाए या फिर गणेश गायत्री मंत्र का आर्थिक परेशानियों से जू, जूझना पड़ रहा हो तो गणेश जी की पूजा करने के बाद गणेश कुबेर मंत्र का नियमित रूप से जाप करने से व्यक्ति का सारा कर्जा खत्म होने लगता है। इतना ही नहीं बल्कि धन के नए स्रोत भी प्राप्त होते हैं। तो बोलिए जय श्री गणेश, जय श्री गणेश।